Samastipur में Shambhavi Choudhary के लिए पापा अशोक चौधरी पूरा जोर लगा रहे हैं। अब ससुर जी भी मैदान में आ गए हैं। नमस्कार, darsh news में आपका स्वागत है। मैं हूं अनुराग। Shambhavi Choudhary एनडीए कैंडिडेट है Samastipur की और वो लगातार मैदान में है। पापा तो चुनाव प्रचार लगातार कर रहे हैं, शांभवी अलग प्रचार कर रही हैं, शांभवी के पति सायन कुणाल अलग प्रचार कर रहे हैं, यानी तमाम लोग अपनी अपनी तरफ से जोर लगा रहे हैं। और अब इसमें और ताकत देने के लिए ससुर जी भी पहुंच गए हैं। हम बात कर रहे हैं Shambhavi Choudhary के ससुर Kishore Kunal की। जी हाँ, kishore Kunal किसी परिचय के मोहताज नहीं है। Kishore Kunal ips अधिकारी रहे हैं और जब ips अधिकारी थे उस वक्त उनकी क्या धमक थी ये भी लोग जानते हैं। हालांकि बाद में उन्होंने अध्यात्म की ओर जो अगर उनका झुकाव हो गया और उसके बाद उन्होंने हनुमान मंदिर, पटना का महावीर मंदिर है, वहां के लिए सेवा शुरू की और उसके बाद उसे काफी ऊंचाइयों तक पहुंचाया और उसके बीच धार्मिक न्यास बोर्ड के अध्यक्ष भी रहे Kishore Kunal. तो ऐसी स्थिति में धर्म के कार्यों में वो लगातार लगे रहे और Kishore Kunal ने हनुमान मंदिर के जरिए, पटना के महावीर मंदिर के जरिए अगर कहा जाए गरीबों के लिए बड़ा काम किया, कल्याण का काम किया। और आपको बताएं कि महावीर मंदिर के ट्रस्ट के तहत पटना में कई सारे बड़े-बड़े हॉस्पिटल्स चल रहे हैं जो बहुत ही कम पैसे में इलाज करते हैं। तो ऐसी स्थिति में पटना का महावीर कैंसर संस्थान हो या फिर पटना का महावीर आरोग्य संस्थान हो या और भी कई सारे नए हॉस्पिटल जो है वो खोले गए हैं। तो Kishore Kunal जिनकी एक अलग पहचान है वो भी उतर गए हैं Shambhavi Choudhary के लिए वोट मांगने। अगर यूं कहें कि सीधे सीधे तो वो वोट नहीं मांग रहे हैं Shambhavi Choudhary के लिए, लेकिन जहां तक उनकी पहुंच है वो अपनी बहू के लिए प्रयास कर रहे हैं और कह रहे हैं कि Samastipur को युवा कैंडिडेट की जरूरत है। Shambhavi Choudhary अगर जीत जाती हैं तो Samastipur के लोगों के लिए खूब काम करेंगी और वो करवाएंगे भी, जैसा कि वो कह रहे हैं कि शांभवी को वो पूरी मदद करेंगे। तो क्या कुछ कह रहे हैं Kishore Kunal Samastipur पहुंचने के बाद और Samastipur में उन्होंने क्या-क्या किया है ये आपको बताएंगे। लेकिन जिस तरह से Kishore Kunal ने जो बातें कही हैं पहले आपको वो सुनवा देते हैं। Kishore Kunal को सुन लीजिए आप।
मैं यही संदेश देना चाहता हूं कि जो संभवी उम्मीदवार हैं वो हर तरह से गुण संपन्न हैं, सुशिक्षित हैं, संस्कारी हैं और जीत कर जाती हैं तो Samastipur का नाम रोशन करेंगे। ये एक सबसे कम उम्र की महिला हैं और इतना ही मैं आश्वासन दे सकता हूँ कि जो कुछ जनता की अपेक्षा होगी उस पर वो खरी उतरेंगे और जनता के कल्याण के लिए वो काम करेंगे। और उसमें व्यक्तिगत रूप से मेरा भी जो सहयोग होगा उनके प्रोग्राम में, सांसद के रूप में मैं भी उनको पूरा समर्थन दूंगा।
अभी जो कुछ फीडबैक भी आ रहा है, क्या लग रहा है?
नहीं नहीं, मुझे तो जीत में कोई संदेह है ही नहीं। मेरी, मैं तो आया हूँ, मैंने लिख कर भी दिया है कि सबसे अधिक वोटों से जीत कर जाएं, ताकि Samastipur इतिहास रचने जा रहा है, इतिहास में हो कि सबसे कम उम्र की सांसद सबसे अधिक वोट से जीत कर आई।
तो सुन लिया आपने कि Kishore Kunal क्या कह रहे हैं। Kishore Kunal कह रहे हैं कि शांभवी जो है वो अगर जीत जाती हैं तो इलाके के विकास के लिए पूरा जोर लगा देंगी, वो खुद भी उनकी मदद करेंगे। और इसके लिए जो <clears throat> Kishore Kunal हैं वो लोगों के बीच गए। Samastipur सुरक्षित सीट है, इसकी भी थोड़ी कहानी आपको बता देते हैं, क्योंकि जिस तरह से अगर कहा जाए Kishore Kunal के बेटे सायन कुणाल से Shambhavi Choudhary की शादी हुई है। Shambhavi Choudhary Ashok Chaudhary की बेटी हैं। अशोक चौधरी जो नीतीश सरकार में मंत्री हैं, नीतीश के खासम खास हैं, करीबी हैं, दलित समुदाय से आते हैं और ये जो सीट है Samastipur की सुरक्षित सीट है। लेकिन अगर Kishore Kunal की बात करें तो वो भूमिहार बिरादरी से संबंध रखते हैं। वैसी स्थिति में उनके बेटे सायन कुणाल से शांभवी की शादी हुई है, तो वो जो है अपनी तरफ से पूरा जोर लगा रहे हैं, सुरक्षित सीट पर शांभवी लड़ रही हैं। तो वैसी स्थिति में कुणाल जो हैं उन्होंने सामाजिक और आध्यात्मिक संगठनों से बातचीत की है। जब वो Samastipur पहुंचे हैं तो उन्होंने सामाजिक और आध्यात्मिक संगठनों से संवाद किया है और इस दौरान उन्होंने जननायक कर्पूरी ठाकुर की धरती पर उनके जो सुपुत्र हैं जननायक कर्पूरी ठाकुर के और राज्यसभा सांसद रामनाथ ठाकुर सहित Samastipur और रोसड़ा के कई मठ मंदिरों के पुजारी से मिलकर अपनी बहू Shambhavi Choudhary को जिताने की अपील की है। तो वो पहुंचे हैं, ससुर जी हैं जो Shambhavi Choudhary के, Kishore Kunal, वो लगातार जो है लोगों से मिल रहे हैं, संपर्क कर रहे हैं। अगर सीधे सीधे कहें कि लोगों के बीच, जनता के बीच वो नहीं जा रहे हैं, लेकिन जो वहाँ के लोग हैं, मठ से जुड़े हुए लोग हैं, आध्यात्मिक संगठनों से जुड़े हुए लोग हैं, सामाजिक संगठनों से जुड़े हुए लोग हैं, या फिर कोई राजनीतिक हस्ती है, उनसे मुलाकात करके Shambhavi Choudhary के लिए समर्थन मांग रहे हैं। हम आपको बताएं कि उन्होंने मठ मंदिरों के पुजारी से भी मुलाकात की है।
और आपको बताएं कि Kishore Kunal जो धार्मिक शिक्षा, आध्यात्मिक एवं सामाजिक गतिविधियों को संचालित करने के लिए जाने जाते हैं, जैसा कि हमने आपको बताया कि Kishore Kunal धार्मिक शिक्षा, आध्यात्मिक और सामाजिक गतिविधियों में लगातार लगे रहते हैं। और उनका कहना है, जो एनडीए उम्मीदवार Shambhavi Choudhary उनकी बहू हैं, शांभवी का कहना है कि ये मेरा मायका राजनीतिक है और ससुराल सेवा में है। यानी शांभवी जो हैं अशोक चौधरी की बेटी हैं, जो सियासतदान हैं, मंत्री भी हैं सरकार में, और ससुराल जो है वो सेवा में है। यानी सामाजिक सेवा के अगर कहा जाए बिहार में एक बड़ा चेहरा है Kishore Kunal, जिस तरह से उन्होंने मंदिर के जरिए समाज सेवा की है और जिस तरह से उन्होंने मंदिरों को अगर कहा जाए कि हनुमान मंदिर का जो पैसा था उसको सामाजिक कार्यों में लगाया और किस तरह से जो धर्मशाला हॉस्पिटल्स बनवाए जिसके जरिए आज गरीबों का इलाज भी हो रहा है। और बड़े पैमाने पर लोग अगर महावीर कैंसर संस्थान को कहें तो वो एक बड़ा संस्थान है जहां पर बड़े पैमाने पर मरीज आते हैं, इलाज होता है, कम पैसे पर इलाज किया जाता है, संस्थान की ओर से गरीब मरीजों को मदद भी किया जाता है। तो ऐसी स्थिति में जो काफ़ी चर्चित रहे हैं ips Kishore Kunal, और उन्होंने जिस तरह से अब बहू के लिए वो मैदान में उतर गए हैं, बहू यानी Shambhavi Choudhary के लिए वो मैदान में उतर गए हैं और उन तमाम लोगों से मदद मांग रहे हैं, सहयोग मांग रहे हैं और कह रहे हैं कि उनकी बहू Shambhavi Choudhary को जिताइए, क्योंकि अगर शांभवी जीत जाएगी तो इस इलाके के लिए वो जो विकास के तमाम काम है वो करवाएंगे। और ख़ुद भी परिवार के हैं, उनके ससुर हैं, उस नाते भी शांभवी से वो वो तमाम काम करवाएंगे इलाके के विकास के लिए जो ज़रूरी है। यानी अब Kishore Kunal ने भी अपनी पूरी ताकत अपनी बहू Shambhavi Choudhary के लिए झोंक दी है। बने रहिए darsh news के साथ, तमाम खबरों से आपको अपडेट रखेंगे। फिलहाल के लिए इतना ही, धन्यवाद।